Welcome to Kumar printer. दोस्तों, मॉर्निंग में वीडियो बना रहा हूँ तो थोड़ा ऐसे लगेगा जुकाम है, लेकिन जुकाम है नहीं, वॉइस ओवर है ये वीडियो, क्योंकि बैकग्राउंड नॉइज़ बहुत ज़्यादा था और मुझे आप लोग को बहुत कुछ बताना था इसमें। ये Epson का L one thirty printer है, जो कि मोस्टली फ़ोटोज़ के लिए सब लोग यूज़ करते हैं। आपको भी पता है बहुत अच्छा प्रिंटर है और बहुत अच्छी तरीके से चलता है। सिंगल फंक्शन है, इसके लिए काफ़ी सक्सेस है क्योंकि ज़्यादा कोई छेड़छाड़ नहीं करता इसमें। आज मैं मेरे शॉप का ही प्रिंटर रिपेयर कर रहा हूँ। मैं जस्ट मॉर्निंग में गया तो बताने लग गए कि कुछ प्रिंट आउट नहीं आ रहा इसमें, तो मैं चेक कर रहा हूँ। यही देखिए, वर्ड से मैंने प्रिंट आउट दिया है चारों कलर सेलेक्ट करके, लेकिन ब्लैंक प्रिंट आउट आया, कुछ हुआ नहीं। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि कैसे आगे आगे तक पहुँचते हैं। एक स्टेप कर लिया तो दूसरा, दूसरा फिर तीसरा, तीसरा फिर चौथा। तो सबसे पहले हम लोग देखिए, अभी ब्लैंक प्रिंट आउट आया, मैंने चेक किया। तो अभी मैं इसको कंट्रोल पैनल में जाके हेड क्लीन या फिर जो पावरिंग फ्लशिंग होता है, जैसे मान लीजिए हेड सूख गया, ज़्यादा दिन यूज़ ना करने से हेड सूख जाता है, इंक नहीं रहती उसमें, तो फिर प्रिंट आउट नहीं आता। तो अपने को नॉर्मली जो ये सब करना रहता है, हेड क्लीनिंग या फिर पावरिंग फ्लशिंग, ये करना रहता है। तो सबसे पहले मैं यही कर रहा हूँ, जो कि मैं पावरिंग फ्लशिंग करने जा रहा हूँ। अभी देखिए, ये कुछ चार पाँच मिनट का सेटअप होता है। मैंने बीच में वीडियो पॉज भी कर दी है क्योंकि बिना वजह उसको दिखाने का कोई मतलब नहीं, वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा हो गया है। तो इसको स्टार्ट करते हैं। मशीन में ज़ोर ज़ोर से आवाज़ आती है मोटर के चलने की, और वो इंक पंप जो रहता है इंक को खींचता है, उसके चलने की आवाज़ आती है। अब बैकग्राउंड की वजह से ना मैं वो साउंड सब आपको दिखा नहीं सकता, मतलब सुना नहीं सकता हूँ, नहीं तो आपको आइडिया लग जाता कि कैसे कैसे चलता है प्रिंटर क्लीनिंग मोड पे। खर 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 करके आवाज़ आती है और इंक से ही थोड़ा क्लीनिंग होता है। जैसे कि मान लीजिए कि इस चाहे वो हेड स्प्रे करता हो या फिर वो इंक नीचे से जो इंक स्टेशन है वहाँ से खींचता है, दोनों में से जो भी होता होगा क्लीनिंग के लिए। तो ये प्रोसेस में कम से कम मान लीजिए कि कोई चार पाँच मिनट छः मिनट लगता है। तो ये कंप्लीट होने के बाद देखिए रेडी टू प्रिंट आ गया है, प्रिंट आउट प्रिंटर जो आपका है। अभी उसको हम वापस टेस्ट करते हैं। सेम प्रिंट जो मैंने वर्ड पे किया था, चार कलर मैंने इसलिए किया क्योंकि आपको क्लियर हो जाएगा कि कौन सा कलर आ रहा है, कौन सा कलर नहीं आ रहा है। और आप चाहें तो हाई पे कर सकते हैं या फिर स्टैंडर्ड पे। और कलर हमेशा रखिए ऐसे टाइम पे, नहीं तो समझ में नहीं आएगा, अदरवाइज़ सब ग्रे स्केल में प्रिंट होगा। आपको चेक करना है अगर कि सारे कलर्स आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, तो आपको चार कलर सेलेक्ट करके और फिर कलर में प्रिंट आउट दे दीजिए।
देखिए हमने वापस से पावरिंग के बाद में क्लीन किए, कर, करने के बाद ये प्रिंट आउट लिया, लेकिन कुछ भी उसमें चेंजेस नहीं आया, अभी भी ब्लैंक प्रिंट आउट आ रहा है। तो अगला स्टेप इसका ये है कि हमें प्रिंटर को ओपन करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है और आई क्यों ये प्रॉब्लम और ये दिक्कत किस चीज़ की है। तो प्रिंटर को मैं अभी दूसरे टेबल पे शिफ्ट किया हूँ। यहाँ टॉप में देखिए दो स्क्रू है, फिर एक सामने का जो डोर खोलते हैं हम लोग जहाँ से हेड दिखता है अपने को कैरेज यूनिट, वहाँ पे दो स्क्रू है। ये चार स्क्रू निकालने के बाद देखिए एक यहाँ पे है और एक लेफ़्ट में दिख रहा है आपको। चार स्क्रू निकालने के बाद टैंक साइड में एक स्क्रू रहता है जो कि ऑलरेडी निकला हुआ था, वहाँ पे था नहीं, शायद मैंने पहले भी ओपन किया था इस प्रिंटर को। मोस्टली हम लोग चार ही लगाते हैं ऊपर के, राइट वाले को उतनी ज़रूरत नहीं है। हाँ, राइट में दो लॉक रहते हैं, उसको ज़रा माइनस से आपको पुश करना पड़ेगा। यहाँ पे जो स्क्रू लग रहे हैं दिख रहे हैं आपको, वो खोलना नहीं है। तो अपने को सिर्फ जस्ट वो बाजू में एक रहता है स्क्रू पाइप के ठीक नीचे, वहाँ पे देखिए जहाँ पे मैंने पॉइंट आउट किया वहाँ पे एक स्क्रू रहता है, उसको निकालना रहता है। उसके बाद में ये टॉप कवर निकल जाता है लॉक को प्रेस करने के बाद। अब देखिए ये पूरा ऊपर का सीन है खोलने के बाद प्रिंटर का। देखिए इसमें एक क्या बोलते हैं कन खजूरा मरा मरा हुआ था उसमें <laughs> पता नहीं कहाँ से घुस गया था, पूरा जाला वाला लगा है। एक बार इसको जो भी मान लीजिए प्रिंटर वगैरह खोलते हैं तो एक बार क्लीन कर लीजिएगा, नहीं तो सेंसर्स की प्रॉब्लम आ सकती है। यहाँ पे एक पेपर सेंसर होता है, उसकी प्रॉब्लम आ सकती है। तो फटाफट से ये हमने क्लीन कर लिया, ज़्यादा कुछ ये किया नहीं। अगर आपके पास ब्लोअर है तो ब्लोअर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, थोड़ी अच्छी तरीके से क्लीन हो जाएगा, क्योंकि ऐसे ब्रश मारने से तो यही होगा कि मतलब जो भी रहेगा उसी में रह जाएगा, लेकिन जब ब्लोअर हम लोग कर देते हैं तो फिर पूरा पूरा प्रिंटर क्लीन हो जाता है और पूरी धूल मिट्टी बाहर आ जाती है। धूल मिट्टी पेपर पे आने की वजह से ही आपका हेड भी जल्दी ख़राब होता है, क्योंकि उसमें थोड़ा बालू मिक्स रहता है ना, तो हेड पे स्क्रैचेस आ जाते हैं और फिर उसके नेजल्स ब्लॉक हो जाते हैं, नोज़ल। तो बेसिक जो क्लीनिंग होता है आप भी कर लीजिए जब भी आप कोई प्रिंटर खोलते हैं रिपेयर के लिए। देखिए मैंने अभी वो क्लच को आगे की तरफ मूव किया है ताकि आपका हेड फ्री हो जाए लेफ़्ट में आने के लिए। फिर ये छोटे स्क्रू ड्राइवर से आप कैप निकालिए जो कि ये कैरेज के ऊपर लगा हुआ है। फिर ये प्लास्टिक स्ट्रिप निकालिए। आगे सामने से आपको सारे लॉक पुश करने हैं ताकि आपका जो इंक डंपर है वो फ्री हो जाए। सब में इंक है, देख लीजिए, इंक का कोई प्रॉब्लम नहीं है, इंक सूखा वगैरह ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अब ये यहाँ पे एक नेट का यूनिट लगा रहता है जहाँ पे समझ लीजिए कैरेज रैक है या फिर जो भी है डंपर रैक, इसको राइट में एक लॉक रहता है और एक लेफ़्ट में लॉक रहता है। ये इस यूनिट को निकालने के लिए अगर आप एल अट्ठारह सौ या एल आठ सौ पाँच में जब खोलेंगे ना, बहुत दिक्कत होती है क्योंकि उसका लॉक बहुत अंदर होता है। उसका अगर आपके पास टूल नहीं है तो बहुत प्रॉब्लम आएगी निकालने के लिए। ये निकालने के बाद आपको ये तीन स्क्रू जो हेड के ऊपर लगे हैं वो निकालना है। आ, मैंने एक हाथ में कैमरा लिया है और दूसरे से स्क्रू ड्राइवर, तो फ़िलहाल अभी ज़रा वीडियो रिकॉर्डिंग का कुछ स्टेबल नहीं हो पाया है। सेटअप करना है जल्दी, आप लोग को बहुत अच्छी क्वालिटी में वीडियो मिलेगा और लाइव कमेंट्री रहेगी उसमें जो भी रहता है, वॉइस ओवर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी मुझे। ये देखिए लेफ़्ट में कवर रहता है जो फ्लैट केबल के ऊपर लगा रहता है, ये भी निकालना इम्पोर्टेंट है। अब मैं हेड केबल को निकालता हूँ, यहाँ से भी आप खींच सकते हैं। देखिए इसमें इंक लगा हुआ है और इसमें देख लीजिए शॉर्ट भी हुआ है। तो ये रीज़न था जिसकी वजह से प्रिंट आउट नहीं आ रहा था, कुछ भी ब्लैंक आ रहा था प्रिंट आउट। थोड़ा सा मैंने केबल को लेफ़्ट में खींचा है ताकि वो थोड़ा फ्री लगे, नहीं तो पीछे साइड का जो एक सेंसर आपको दिख रहा होगा, एक पतला सा केबल गया है आगे की तरफ, वहाँ पे एक सेंसर होता है जो कि इनकोडर सेंसर है, उसका केबल निकल जाएगा, फिर उसको लगाने में दिक्कत आएगी। देखिए केबल क्लीन करने के बाद आपको ज़्यादा क्लियर दिख रहा होगा इसमें कि क्या प्रॉब्लम थी। दो पिन्स है ना शॉर्ट हुए हैं, मतलब ज़्यादा डैमेज नहीं हुआ है, लेकिन दो पिन्स तो शॉर्ट हुए हैं, जिसकी वजह से आपका एफ वन फ्यूज़ है ना डैमेज हो गया है और इसकी वजह से प्रिंट आउट नहीं आ रहा है। ऐसे कभी-कभी ऐसा भी होता है कि ब्लैक आता है और बाकी कलर नहीं आते हैं। ऐसा एक प्रिंटर पड़ा हुआ है, तो कभी-कभी एफ वन शॉर्ट करने से वो भी सॉल्व हो जाता है। मैंने एल टू ट्वेंटी के लिए बताया था, मेरा एक वीडियो है ऑलरेडी चैनल पे, आप देख सकते हैं जाके। तो ये इसका हेड है, आप इसमें भी देख लीजिए, ज़्यादा कुछ जला नहीं है, लेकिन अगर ज़्यादा बर्निंग का प्रॉब्लम होता है, मान लीजिए धुआँ टाइप का कुछ निकल गया, तो यहाँ पे अपने को क्लियरली दिखता है। और जो केबल जो मैंने आपको पहले दिखाया वो ना जल जाता है पूरा, बिना काटे वो बनता नहीं है। और बैक साइड की जो प्लास्टिक रहती है ना वो भी जल जाती है, ब्लू वाली, जो केबल को, फ्लैट केबल को टाइट रखती है अंदर कनेक्शंस के लिए। ये देखिए अगर जूम करके आप देखेंगे, मतलब मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ आपकी, कि इसके एक पिंस में राइट साइड से चौथे नंबर पे देखिए हल्का हल्का काला काला बना हुआ है, चौथे पाँचवें नंबर पे। सातवां नंबर का जो पॉइंट है ना वो हल्का सा जला हुआ जैसा दिख रहा है।
तो इसको अभी मैं इसमें देखिए मैंने कुछ क्लीनिंग वगैरह नहीं की है, मैं इसको सिर्फ धूप में सुखाऊंगा इसको, और उसके बाद में अंदर का जो भी इंक वगैरह रहेगा सूख जाएगा। ये जो फ्लैट केबल जहाँ पे हम लोग लगाते हैं जैक में, ताकि आगे अगर मैं अभी चेक करूँ जब वापस फिक्स करके तो फिर फिर से जलने की कोई दिक्कत ना आए। और जो केबल था फ्लैट केबल, उसको मैंने स्क्रैच कर लेना है, या फिर आप जब रिपेयर कर रहे हो तो आप स्क्रैच कर लेना है ये ब्लेड की मदद से, या फिर कोई फ्लैट स्क्रू ड्राइवर हो थोड़ा नुकीला हो उससे। ये देखिए मैं धूप में अभी इसको रख दिया हूँ, तो 10-15 मिनट के बाद इसको ले लेंगे ताकि सूख जाए और फिर उसमें हल्का सा भी कुछ ऐसा नम ना रहे, अदरवाइज़ फिर से शॉर्ट होने की प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है, अभी इसको हम वापस से चेक करेंगे। ये फ्लैट केबल है, देखिए मैंने स्क्रैच कर दिया, एकदम क्लीन हो गया है। इसका जो ये अंदर का जो रहता है तांबे के जैसा, वो पूरा दिख रहा है केबल। केबल को लगाने के बाद में वापस मैं अभी चेक कर रहा हूँ। केबल का साइड का मैंने कैप नहीं लगाया है, उससे कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए प्रिंटर अभी इनिशलाइज हो रहा है, अभी रेडी हो जाएगा थोड़ी देर में। रेडी होने के बाद हम इसको अभी एक नोज़ल चेक करेंगे, जिससे मालूम पड़ जाएगा कि इसमें हेड का काम हुआ है कि नहीं। हम लोग स्क्रैच करके जो किए हैं, थोड़ा सा समय लेगा, क्योंकि कभी-कभी जब हम प्रिंटर को ओपन करके या बंद करके फिर से करते हैं, रीस्टार्ट करते हैं ना, तो कभी-कभी हेड क्लीनिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है ऑटोमेटिकली, तो उसमें 2-3 मिनट लग जाता है कंप्लीट होने के लिए। ये दिखाना आपको ज़रूरी है क्योंकि रिपेयर हुआ है थोड़ा सा, तो आपको भी उसके मतलब समझना चाहिए कि उसके बाद क्या होता है प्रिंटर में। कट कट करके वीडियो दिखाएंगे तो फिर मज़ा नहीं है, और कई बार तो कंफ्यूज जाते हैं हम लोग भी, कभी-कभी कंफ्यूज जाते हैं। अगर मान लीजिए जो हमारे लिए अननोन है, हम देख रहे हैं, यहाँ पे जो आपकी ये जो स्टेटस वाली लाइट है ब्लिंक हो रही है, इसका मतलब यही होता है कि प्रिंटर अभी भी आपका रेडी नहीं है, क्लीनिंग प्रोसेस चालू है। यहाँ पे देखिए जो बोर्ड है वहाँ पे एक एफ वन फ्यूज़ है। अगला स्टेप हमारा वही रहेगा अगर कोई प्रिंट आउट नहीं आता है।
देखिए रेडी हो गया। अब इसको हम एक बार वापस से शट डाउन कर देंगे। प्रिंटर को ऑफ़ करना है। उसके बाद में जो राइट वाली बटन है उसको पहले प्रेस करना है और फिर ऑन ऑफ़ वाली बटन को प्रेस करके रखना है पाँच से छः सात सेकंड तक। आप ऐसे मन में काउंट कर लीजिए, पाँच मिनट पाँच सेकंड हो गया, उसके बाद से छोड़ देना है। फिर अपने को नोजल चेक का प्रिंट आउट जो आता है जिसमें काउंटिंग वगैरह रहता है सब आ जाएगा प्रिंट आउट। इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि प्रिंटर आपका चल रहा है या फिर कुछ रिपेयर हुआ कि नहीं। हेड क्लीनिंग, हेड सुखाने के बाद और उसका फ्लैट केबल क्लीन करने के बाद प्रिंट आउट आ रहा है। तो कुछ नहीं हुआ इसमें भी, देख लीजिए। इसका मतलब यही हो गया कि इसका एफ वन शॉर्ट हो चुका है ऑलरेडी इंक जाने की वजह से। तो अगला स्टेप हमारा वही होगा कि अभी हम सबसे पहले इसको सोल्डरिंग या फिर शॉर्ट करने के पहले, मतलब जंपर वगैरह मारने के पहले हम लोग इसको ट्वीज़र की हेल्प से चेक कर लेते हैं पहले। तो दोनों एफ वन के दोनों साइड में ट्वीज़र की हेल्प से ऐसे प्रेस करके रखिए और जो नोजल चेक का वापस प्रोसेस है वो आपको स्टार्ट करना है, ठीक है। और प्रिंट आउट आने तक आपको ट्वीज़र को पकड़ के रखना है एफ वन के दोनों सिरे में। अब देखिए पेपर ले लिया और देखिए प्रिंटिंग स्टार्ट हो गई। इसका मतलब ये हो गया कि इसका इंक जाने की वजह से एफ वन फ्यूज़ शॉर्ट हो गया था। हालांकि ज़्यादा कुछ डैमेज नहीं हुआ है। कभी-कभी क्या होता है कि बोर्ड भी डेड हो जाता है, प्रिंटर ऑन नहीं होता है या फिर हेड ही कंप्लीट डेड हो जाता है। तो इस केस में ये हुआ कि मतलब दो पॉइंट में प्रॉब्लम हुई, ज़्यादा डैमेज नहीं हुआ। मे बी प्रिंटर बंद कर दिया था इन लोगों ने, जिससे कि ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई। और हमने क्लीन किया और एफ वन को शॉर्ट किया, तो इससे ये हुआ कि एफ वन शॉर्ट करने के बाद में प्रिंट आउट आने लग गया। तो अब हम प्रिंटर को पैक कर लिए हैं, अब कंप्लीट इसको एक बार चेक कर लेते हैं चारों कलर डाल के प्रिंट आउट के लिए वर्ड में। तो ये मैंने जस्ट एक टाइप किया है और इसको कलर प्रिंटिंग के लिए प्रिंट आउट दे देते हैं अभी। ये प्रिंट आउट आया आपका, ठीक। तो आपके सामने देखिए मैंने पूरा सेटअप किया, आपको मैंने बताया सारा कुछ प्रोसेस जो भी है स्टेप बाय स्टेप। आप भी ऐसा कर सकते हैं अगर आपको ऐसा कोई प्रॉब्लम आता है तो शुरू से जो भी आपका स्टार्टिंग स्टेज है वहाँ से शुरू कीजिए और फिर एंड में जहाँ तक मैं गया हूँ आप भी वैसे कोशिश करके रिपेयर कर सकते हैं। आई होप आपका भी प्रिंटर रिपेयर हो जाएगा। ये एप्सन स्टेटस मॉनिटर है जहाँ पे लिखा है it's ready to print. Thank you.